डिली में सुक्रवार को कोहरा तो कम दिखा लेकिन आस्मान में बादल छायर है जिसकी वज़े से लोगों को हल्की सी धुंद का सामना करना पड़ा वहीं सीत लहर जो है वो भी राधानी डिली में चली जिसकी वज़े से कडाकी की सरदी हो रही है बदले हुए मौसम का की बात के लिए तो सुबह के वक्त जो लोग अपने काम काज और मौनिंग वॉक के लिए निकलते हैं वो इस मौसम को थोड़ा बहुत इंजॉय भी कर रहे हैं क्योंकि राजधानी दिली में जिस तरीके से सरदी पढ़नी चाहिए थी वो अब इस वक्त पढ़ ही क्योंकि रा मौसम का जो बदला हुआ मिजाज उसका कहीं न कहीं दिली वाले इंजॉय भी कर रहे हैं तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं कालंदी कुझ की देखे कि इस तरीके से यहां पर सुबह के वक्त दूर दूर तक जो हलका कोहरा है वो देखने को मिल ला है वहीं इस मौसम के जी गुरपीत आज आया है कालंदी कुझ पर कोहरा पढ़ा है किस तरीकी विजिबिलिटी है पाजी मैं एथे मौर्णिंग वोक करने आया था मैं गड़ीत हूं तो इधर देखा है के मौसम काफी बढ़ी है और काफी माइगरिण बड़ भी आ रहे हैं और कोहरा भी अधर भी पाणा बना हूँ है दिली दा जो है एथे मतलब देखें आपक्षी अक्षी काफी है और मतलब एथे मौसम साफ है पुरा और थोड़ा कोरा लगा हुए पर काफी नजयॉफुल मौसम रखा है ठंड भी है अप गाडी में है पैदना है कोई प्थिना है कोई काफ थोड़ा लगा हुआ है ठंड काफी है जी मतलब ठंड शीत लेर चलिए दो चार दिने बरफ पढ़िये पाड़ों पर तो एथे ठंड लगी पाई है तो किस तो देख रहा है मौसम बिकट रहा है कि इक है जी मैं मैंनू लगदा है मतलब चार-पांच दो अगे सर्दी रही क्योंकि एथे मनाली और शिम्ला इदर बरफ बारी काफी है तो शीत लेरों का काफी रहने वाला है जो समतल लेला कि अपना दिली अपना यूपी अधर हर्याना सारे में उना शीत लेर की संभावना इस काफी है तो गाड़ी की स्पीड ठीक है पर कोड़ा थोड़ा काम है शीत लेर काफी है जी ठंड काफी है